नमस्कार दोस्तों, National India News देख रहे हैं आप और मैं सुशील कुमार सागर। दोस्तों, OBC RESERVATION का मामला पिछले लंबे दिनों से जो है हम लगातार देख रहे हैं कि सुर्खियों में है और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जिस तरह से फैसला आया है, जो नीट में 27% आरक्षण का जो मामला था उसको जो है बरकरार रखने का सुप्रीम कोर्ट ने जो आदेश दिया है, उसके साथ ही साथ जो है जो 10% आरक्षण ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकल, अ, जो, अ, आधार पर जो दिया गया था आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को मानते हुए सामान्य वर्ग को, उसको भी जो है एक साल के लिए रखा गया है, दे दिया गया है। तो इसी मुद्दे पर हमसे बात करने के लिए हमारे साथ में, अ, जुड़े हैं अनीरुद्ध सिंह विद्रोही जी, जो मंडल आर्मी से जुड़े हुए हैं और साथ ही साथ जो OBC आरक्षण है या आरक्षण की जो लड़ाई है उसको जो है बड़ी, अ, प्रमुखता से जो है लड़ रहे हैं और बड़ी प्र-, अ, प्रखरता के साथ जो है इस मुद्दों पर जो है अपनी राय रखते हैं। तो सर आपका स्वागत है बहुत बहुत National India News में और हम जो है, अ, आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है नीट में जो 27% आरक्षण का, इसको किस तरह से देख रहे हैं सर?
शुक्रिया सुशील जी और साथ में आपके दर्शकों का आभार। नीट पर जो 27% का सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, ये बहुत पहले होना चाहिए था। पिछले चार साल में हमारे OBC समाज की तकरीबन 12,000 सीटों का नुकसान हुआ है। अब इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले से उन 12,000 सीटों की भरपाई तो नहीं हो सकती, तो कहीं ना कहीं इसके लिए दोषी सुप्रीम कोर्ट है, जो 2015 से सलोनी कुमारी वाले मामले को पेंडिंग में रखते हुए उसको समय से उसका निर्णय नहीं दिया। दूसरी तरफ अगर आप जो फैसले की बात कर रहे हैं तो ये OBC के हित में है। सत्ताईस परसेंट कोटा OBC को मिलना चाहिए था और हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हैं। देर आए दुरुस्त आए। फिलहाल हमारा जो दर्द है वो ये है कि जो हमारी ग्यारह हजार बारह हजार सीटों का नुकसान हुआ है उसकी भरपाई सुप्रीम कोर्ट कैसे करेगा। आखिर एक बहुत बड़ा नुकसान है OBC वर्ग के लिए और एक पीड़ा है हमारे उस समाज की, जिस समाज से मैं आता हूँ, हमारे उन अभ्यर्थियों की, उन स्टूडेंटों की, छात्रों की जो मेडिकल कोटा ना होने की वजह से एडमिशन नहीं पा पाए और कहीं ना कहीं डॉक्टरेट की पढ़ाई करने से या डॉक्टर बनने से वंचित रह गए। तो इसकी भरपाई सुप्रीम कोर्ट करने पर विचार करे और हमारी बारह हजार सीटों को इसमें नए आदेश के साथ में अलग से शामिल करे।
अनिरुद्ध जी, जिस तरह से जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है, जो आर्थिक रूप से दस परसेंट आरक्षण की बात जो है पिछले दिनों से जिस तरह से मोदी सरकार ने दिया है सवर्ण समाज को, तो नीट में भी जो है वो दस परसेंट आरक्षण दे दिया गया।
देखिए, ये ईडब्ल्यूएस पूरी तरह से असंवैधानिक है। और रही बात, अब तो हमें ये संशय होने लगा है, हम सुप्रीम कोर्ट से और केंद्र सरकार से भी पूछना चाहते हैं कि जो 27 परसेंट आपने हमें दिया है, आप एक बार हमें बता दो कि वो वास्तव में सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर दिया है या फिर ईडब्ल्यूएस की तरह आर्थिक आधार पर दिया है, क्योंकि दोनों का बेस तो आठ लाख है और यदि आर्थिक आधार पर दिया है तो फिर हमारा संवैधानिक आरक्षण जो है वो कहाँ पर है, जो सामाजिक और शैक्षणिक बेस पर देना चाहिए। तो पहले तो सुप्रीम कोर्ट और केंद्र सरकार दोनों ये तय करे कि जो OBC का 27 परसेंट आरक्षण है वो किस आधार पे है, क्योंकि अब तो यहाँ पर असमंजस की स्थिति ये है कि ये समझना मुश्किल हो, हो जा रहा है कि जो 27 परसेंट है OBC को 27 परसेंट इस आधार पर मिलता है कि अगर 8 लाख तक उसकी सीमा है, इनकम है, तो आरक्षण के अंदर रहेगा, 8 लाख से ऊपर जाता है तो आरक्षण से बाहर हो जाएगा, क्रीमी लेयर में आ जाएगा। यहाँ तक कि हरियाणा सरकार ने तो ये सीमा घटा के 6 लाख कर दी है और वही सीमा ईडब्ल्यूएस के ऊपर लागू होती है, जिसको ये कहते हैं आर्थिक आधार पर जो आरक्षण दिया जाता है 8 लाख की सीमा। तो अब यहाँ पर तो बड़ा स्पष्ट है कि सरकार ये तय करे, ये क्लियर करे हम लोगों के समक्ष, पूरे देश के समक्ष कि OBC को जो अब तक 27 परसेंट का जो आरक्षण दिया गया है कि उसका आधार क्या है, क्या उसका आधार संवैधानिक है या फिर उसका आधार आर्थिक है ईडब्ल्यूएस की तरह।
अनिरुद्ध जी, मैं आपसे समझना चाहूँगा कि जिस तरह से ये जो आरक्षण को लेकर के जो एक खतरा सा है, जिस तरह से मध्य प्रदेश में भी आप लोगों ने जो है प्रोटेस्ट की कॉल दी थी दो जनवरी को, पंचायत राज्य का जो चुनाव है उसमें जो है आरक्षण की नियमावली का जो है पालन नहीं करने की बातें सामने आई राज्य सरकार के द्वारा। और इसके अलावा अगर हम बात करें निजीकरण, तो उसमें साफ तौर पर आरक्षण खत्म ही हो जाएगा। तो जो हमारे समाज के नेता हैं या OBC वर्ग के, एससी वर्ग के, जो कि सत्ता में भी हैं काफी, तो वो लोग क्या कर रहे हैं, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
मानसिक गुलामों की अपनी कोई वैचारिकी नहीं होती है। जो मानसिक रूप से गुलाम होते हैं उनकी ना खुद की कोई वैचारिकी होती है, ना उनकी कोई खुद की दिशा होती है। दुर्भाग्य कहिए OBC का कि उसने जिन नेताओं को चुना है वो शारीरिक रूप से तो गुलाम है ही, मानसिक रूप से भी वो गुलाम है और उनकी इतनी हिम्मत नहीं है, इतनी हैसियत नहीं है कि विधानसभा लोकसभा में वो प्रश्न कर सकें। उनकी इतनी हैसियत नहीं है कि बीजेपी आरएसएस से सवाल कर सकें। तो ये तो OBC का बहुत बड़ा दुर्भाग्य है कि ऐसे नेताओं का चयन किया जाता है, उनको लोकसभा विधानसभा भेजा जाता है। मैं तमाम नेताओं से अक्सर मिलता भी रहता हूँ समय समय पर, तो देखने में आता है कि जिनको हम चयन करके भेजते हैं उनको यही नहीं पता है कि आपका RESERVATION क्या है, किस आधार पे दिया गया। तो नेताओं के विषय में आ, मुझे नहीं लगता कि शायद कोई टिप्पणी मैं कर पाऊँगा, क्योंकि वो मेरी नज़र से।
लेकिन जिस तरह से आप जैसे लोग, अनिरुद्ध जैसे लोग जो जमीन पर लड़ाई लड़ रहे हैं आरक्षण को बचाने की, आरक्षण को, आरक्षण के बारे में जो है लोगों को जागरूक करने की, आपका 10 जनवरी को भी एक कार्यक्रम था दरबई में, जहाँ पर आपने स्थगित कर दिया है, तो क्या कुछ उस कार्यक्रम की तैयारी थी, क्या कुछ होने वाला था, क्या कुछ मुद्दे थे?
दस जनवरी को हमारा जो कार्यक्रम था, जिसकी तैयारी में हम लोग पिछले तीन महीने से लगे हुए थे और तकरीबन ढाई सौ तीन सौ हमने गाड़ियों की व्यवस्था की थी। करीब तीस से पैंतीस हजार लोग भारी संख्या में जुटने वाले थे। कार्यक्रम के हमारा मुख्य जो एजेंडा था, जो हमारी मांगे थी, जातिवार जनगणना करवाने की मांग थी, मंडल कमीशन की जो बाकी अड़तीस रिकमेंडेशन है उनको लागू करवाने की मांग थी, प्रमोशन में RESERVATION की मांग थी, निजीकरण को रोकने के लिए हमारी मांग थी और निजी क्षेत्रों में RESERVATION OBC S C S T का लागू कराने की मांग थी, समान शिक्षा समान चिकित्सा नीति की हमारी मांग थी और साथ में जो बिजनेस लोन दिया जाता है बैंकों द्वारा, सालाना एक लोन आवंटित किया जाता है जो पर्सनल बिजनेस के पर्पज से दिया जाता है। तो होता यह है कि जाति विशेष के लोग उच्च पदों पर होते हैं, आप किसी भी संस्थान में देखिए तो हमारी डिमांड थी कि जो बिजनेस लोन आता है उसमें OBC एससी एसटी का 50% कोटा फिक्स कर दिया जाए, ताकि हमारे लोग अगर नौकरी नहीं पा पा रहे हैं तो उनको बैंकों से सरकार की तरफ से सहायता मिल जाए तो अपना रोजगार करके थोड़ा अपना रोजी रोटी चला ले, अपने संपन्न हो सके, आर्थिक रूप से ऊपर बढ़ सके। और इसके साथ में हमारी डिमांड थी कि कॉलेजियम को खत्म किया जाए, OBC एससी एसटी का प्रतिनिधित्व न्यायपालिका में हो, क्रीमीलेयर को खत्म किया जाए। ये हमारी आठ नौ मांगे थी जिसको लेकर के हमारी रूपरेखा पूरी हमने तैयार की थी। हम लोग तीन महीने से लगातार डोर टू डोर लोगों से मिल रहे थे, जनसंपर्क कर रहे थे, हमने व्यवस्थाएँ भी की थी और हमारा जो प्रोग्राम था आंदोलन को स्थायी रूप देने का प्रोग्राम था, एक लंबा आंदोलन चलाने की प्लानिंग थी। और साजिशन ये सब हुआ है कि समय से पहले आचार संहिता को लागू कर दिया गया, जबकि उत्तर प्रदेश के अंदर कोई भी आंदोलन प्रस्तावित नहीं था पूरी जनवरी में। मेरी सूचना के अनुसार और मेरी सूचना के अनुसार, जानकारी के अनुसार आचार संहिता का जो प्रोग्राम था वो चौदह तारीख के बाद से था। अब हम लोगों की काफी मेहनत बर्बाद हुई, काफी पैसा बर्बाद हुआ, वो रिकवर तो नहीं हो सकता, लेकिन कहीं ना कहीं समाज तक हमने संदेश पहुँचाने का काम जरूर किया कि आपके अधिकार छीने जा रहे हैं, आपके साथ शोषण हो रहा है, आपका षड्यंत्र, आपके साथ षड्यंत्र किया जा रहा है।
आज सर छोटू राम जी की पुण्यतिथि है, जिस तरह से उन्होंने भी जो है बहुजन समाज को बहुत ज्यादा जगाने का काम किया, लेकिन लोग उन्हीं के समाज के लोग आज लगता है कि बहुत ज़्यादा उनको भूले हुए हैं, उनके विचारों को भूले हुए हैं।
देखिए, सर छोटू राम साहब वंचितों के रहबर, वंचितों के मसीहा थे। वो एक बात हर अपनी सभा में कहते थे, जहाँ भी उनकी सभा होती थी। और अक्सर मैं उस बात को याद करता हूँ और जहाँ भी नुक्कड़ या सभा होती है तो ज़्यादातर जगह मैं उस वाक्य को बोलता हूँ। अभी मैं गया था दो दिन पहले नंगला जाट में बैठा हुआ था। तो काफ़ी बुज़ुर्ग लोग भी वहाँ बैठे थे तो उस पर चर्चा हुई तो हमने छोटू राम जी के उस वाक्य का ज़िक्र किया और उनसे बोला, उनको समझाया कि सर छोटू राम जब हमारे लिए संघर्ष करते थे तो एक वाक्य कहते थे कि हे मेरे भोले किसान, तू मेरी दो बात जान ले, एक बोलना सीख ले, दूजा दुश्मन को पहचान ले। तो ये बहुत बड़ी कमी है हमारे समाज में, ये अपने अधिकार के लिए बोलना नहीं जानते और अपनी दुश्मन की पहचान इनको नहीं है। ये दोस्त को दुश्मन समझते हैं और दुश्मन को दोस्त समझते हैं। तो हमें सर छोटू राम के उद्देश्यों को और विचारों को पढ़ना और समझना होगा। एक बड़ी क्रांति का आगाज़ उन्होंने किया था, हम उनको नमन करते हैं और उनके उद्देश्य को फैलाते रहेंगे।
इस मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएँ। Bureau report, national India news.